हेलो फ्रेंड्स आपका सौगत है हमारे चैनल पे दोस्तो आज का हमारा टॉपिक उन लोगों के लिए है जिनकी यदाश या आप कह सकते हैं स्मरन शक्ती कमजोर होती है स्वास्ते की दिश्टी से स्मरन शक्ती कमजोर होने का मुख्य कारण शारीरिक और मांसिक कमजोरी का मुक्ता एमवम मन की असिरता है बाजार में स्मरन शक्ती को बढ़ाने के लिए आने वाली और शदियां सिर्फ मनोविज्ञानिक असर चोड़ती है कि हमने दवाई ले ली है जबकि इससे हमारी यदाश तेज हो जाएगी इसकी गरेंटी कोई नहीं लेता और ऐसा हो भी नहीं पाता है दोस्तों आज हम आपको कुछ छोटे छोटे गरेलू उपाए बताएंगे जिससे इस्तमाल करके आप अपनी कमजोर स्मरन शक्ती को ठीक कर सकते हैं सबसे पहले तो स्मरन शक्ती को बढ़ाने के लिए रोज सुबा एक आमले का मुरब्बा आप खाएं जिन विध्यारतियों को कोई याद नहीं रहता है उन्हें सुबा सुबा खाली पेट एक सेब खूप चवा चवा कर खाना चाहिए दोस्तों तीसरा उपाय है कि अकरोट की बनावट हमारे मस्चिक जैसी होती है अकरोट खाने से हमारे दिमाग की शक्ती बढ़ती है गर्मियों के चार महिने छोड़कर एक अकरोट की गिरी को सुबा खाली पेट सेबन करे इससे आपकी कमजोर स्मरन शक्ती ठीक हो जाएगी इसके अलावा स्मरन शक्ती के लिए बदाम और काली मिच का सेवन करना बहुत हितकर है लेकिन रोज रोज बदाम बिगोना, पीसना और खाना या खिलाना मुश्किल कार रहे है इसके लिए आप बदाम के लड़ू बना का रख सकते हैं जिसे असानी से खाएं और खिलाएं जा सकें एक छोटी चमच शंक पुश्पी का चूरन दूद या मिश्री के साथ रोज सुबा चार मात तक विशेशकर गर्मियों में लेने से स्मरन शक्ति वा मस्चिक की दुरबलता दूर हो जाती है गुलाब की पतियों से बना गुलकंत के सेवन से भी स्मरन शक्ति बढ़ती है दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें धन्यवाद